हेलो दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे waaree energies कंपनी के बारे में। दोस्तों waaree energies में यहाँ पर हमें कंटिन्यू गिरावट देखने को मिल रही है लास्ट दो ट्रेडिंग सेशन डे से। कल कल भी गिरा एंड आज भी हमें गिरते हुए नजर आया। पहले हमें नजर आया कि स्टॉक में अच्छी खासी तेजी बनती है एंड अब यहाँ पे लास्ट दो दिनों से गिर रहा है एंड स्टॉक ऑलमोस्ट गिर चुका है, सोलह अठारह परसेंट तक हमें ड्रॉप होते हुए देखने को मिल चुका है। बहुत सारे लोगों ने बाई किया हायर लेवल पे पैंतीस सौ छत्तीस सौ रुपये के लेवल्स पे। अब मुझे नहीं पता कि उन्होंने किस नज़रिए से बाई किया होगा, बट काफ़ी ज़्यादा लोगों को यहाँ पर अभी के टाइम लॉस हो रहा है। देखिए लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से अगर है तो नॉर्मली कोई बड़ी दिक्कत नहीं लग रही है, बट जिन लोगों ने शॉर्ट टर्म पर्पज़ के हिसाब से लिया है, एसएल नहीं लगाया है, उनको काफ़ी ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो रही है। आज की बात की जाए तो आज भी सात परसेंट गिरा है। न ही कोई कंपनी से ऐसी कोई न्यूज़ भी निकल के नहीं आई है नेगेटिव, और न ही दोस्तों अगर देखा जाए तो कंपनी के रिजल्ट्स नेगेटिव आए हैं, रिजल्ट्स अभी आना बाकी है। पी रेशियो की बात की जाए तो नॉर्मली एक अच्छे लेवल पे पी रेशियो पड़ा है, तो फिर यहाँ पर गिरावट हो क्यों रही है? देखिए नॉर्मली जैसे ही यहाँ पे यूएस इलेक्शन हुए तो उसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट तो पड़ा मार्केट में, थोड़ा ऊपर गया मार्केट, बट उसके बाद यहाँ पर मार्केट में तो कंटिन्यू सेलिंग हो ही रही है। बट यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से एक बड़ा झटका जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है, विंड एनर्जी कंपनी है, उनको लगते हुए नजर आया है। अब वो क्या झटका है वो भी हम समझेंगे। अगर फाइव डेज की बात करूँ तो स्टॉक में बारह परसेंट तक के रिटर्न्स बने हैं। सबसे पहले आज का यहाँ पर हम डेटा चेक कर लेते हैं कि नंबर्स यहाँ पे कैसे देखने को मिल रहे हैं, उसके बाद देखेंगे कि क्या यहाँ पर बड़ी न्यूज हमें देखने को मिल रही है। तो दोस्तों waaree energies यहाँ पे आपका ओपन होता है तीन हज़ार तीन सौ रुपये के लेवल्स पे, तीन हज़ार चार सौ तक का हाई भी लगाता है, बट वहाँ से फिर गिरावट होती है और तीन हज़ार छप्पन रुपये तक का लो लगा देता है। जिसमें अगर मैं बात करूँ गिरावट के पीछे इसमें तीन चार वजह है, बड़ी वजह है, वो इसमें डिस्कस करेंगे वीडियो में। वॉल्यूम्स की बात की जाए तो अड़तालीस लाख की टोटल वॉल्यूम होती है, पंद्रह सौ सत्तर करोड़ के वैल्यू के स्टॉक ट्रेड होते हैं, जिसमें अभी upper circuit and lower circuit की जो रेंज है वो टेन परसेंट की है एंड उसी के साथ साथ ट्वेंटी थ्री परसेंट क्वांटिटी हमें डिलीवर होते हुए देखने को मिली है। एक तरफ अगर देखा जाए तो नॉर्मली डिलीवरी क्वांटिटी थोड़ी कम है क्योंकि ऊपर के लेवल से काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है एंड इसमें भी डिलीवरी इतनी उठाई जा रही है, तो एक प्रकार से अगर देखा जाए तो लोगों को अभी भी डर है कि स्टॉक यहाँ से और थोड़ा डाउन हो सकता है। देखिए स्टॉक ने हाई लगाया तीन हज़ार सात सौ तैंतालीस रुपये तक का फिफ्टी टू वीक हाई है एंड वहाँ से स्टॉक आ चुका है आपका अभी के टाइम तीन हज़ार सौ रुपये के लेवल्स पे, ऑलमोस्ट ऊपर के लेवल से छः सौ पॉइंट हमें गिरते हुए नज़र आ चुका है। रीज़न क्या है एक एक करके हम समझते हैं। सो सबसे जो बड़ा रीज़न है ना, वो रीज़न आपका ये है, ट्रंप के शासनकाल में अमेरिका को अक्षय ऊर्जा निर्यात में गिरावट की आशंका के चलते waaree energies के स्टॉक्स में दो दिन के अंदर दस परसेंट से भी अधिक की गिरावट हमें देखने को मिली। अब हुआ क्या है एक्चुअली वो मैं आपको समझा देता हूँ। दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप जो यहाँ पर जैसे ही हमें राष्ट्रपति बनते हुए नजर आए तो इन्होंने एक अनाउंसमेंट किया कि हम आने वाले टाइम में जो भी रिन्यूएबल एनर्जी है और विंड एनर्जी है इनको इनका जो इस्तेमाल है वो काफ़ी ज़्यादा कम कर देंगे, मतलब इनको यहाँ पर ख़त्म कर देंगे कुल मिला के, इनका ये अनाउंसमेंट था। और जैसे ही ये अनाउंसमेंट हुआ तो जो भी रिन्यूएबल एनर्जी के स्टॉक्स थे उनमें सेलिंग बनी, जो अमेरिका के रिन्यूएबल एनर्जी की कंपनियां थी उनमें भी गिरावट हुई और इंडिया की जो रिन्यूएबल एनर्जी की कंपनियां हैं उनमें भी हमें गिरावट देखने को मिली। तो ये एक मेन रीज़न है।
जिसकी वजह से यहाँ पर अगर देखा जाए तो वारी एनर्जी सब ये जो कंपनी है ये क्या काम करती है, ये सोलर पैनल्स को बनाती है। अब रिन्यूएबल एनर्जी के बिजनेस के ऊपर इतना बड़ा यहाँ पर जो है सवाल उठाया गया है, उसके आधार पर वारी एनर्जी सोलर पैनल बनाती है, तो इसके ऊपर नॉर्मली जाहिर सी बात है इम्पैक्ट पड़ना था एंड वो इम्पैक्ट हमें पड़ते हुए देखने को मिला। अब ट्रंप का दोस्तों ये भी कहना है अब कि रिन्यूएबल एनर्जी को ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है ख़त्म का भी यहाँ पे इन्होंने अपडेट दे रखा है, तो उस बेसिस पे यहाँ पर जो वारी एनर्जीज है अब ये क्या करती है, भारत में तो सप्लाई करती है बट अमेरिका में भी ये अपने सोलर पैनल्स को सप्लाई करती है, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो निर्यात है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हमें ड्रॉप होते हुए देखने को मिलेगा। दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने अपने विजय भाषण में उल्लेख किया कि वे अपने कार्यकाल के पहले ही दिन यहाँ पर इन्होंने अनाउंसमेंट किया कि रिन्यूएबल एनर्जी अक्षय ऊर्जा परियोजना को बंद कर देंगे। अब जैसे ही ये अनाउंसमेंट हमें होते हुए नजर आया, जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनीज थी उनके ऊपर हमें प्रेशर देखने को मिला एंड स्टॉक्स हमें ड्रॉप होते हुए नजर आए। तो ये चीज़ें हमें होते हुए देखने को मिली। वारी एनर्जीज इसलिए ज़्यादा गिरा क्योंकि ये कंपनी जो है भारत के साथ साथ अमेरिका में भी अपने जो सोलर पैनल है वो सेल करता है। एंड इसी न्यूज़ की वजह से जो वारी रिन्यूएबल टेक्नोलॉजी है इसमें भी हमें गिरावट देखने को मिली अच्छे रिजल्ट्स के बावजूद। इसके जो रिजल्ट्स है बहुत ही अच्छे आए, पीई भी नॉर्मली थोड़ा कम हुआ बट अच्छे रिजल्ट के बावजूद भी इसमें भी हमें गिरावट देखने को मिली क्योंकि यहाँ पर ये न्यूज़ निकल के आई। सुजलॉन जो स्टॉक आपका गिरा वो भी इसी न्यूज़ से रिलेटेड हमें गिरते हुए नजर आया। अदानी ग्रीन जो आपको देखने को मिल रहा है रिसेंटली कंटिन्यू लास्ट दो ट्रेडिंग सेशन डे से गिर रहा है। क्यों गिर रहा है? क्योंकि ये हमें न्यूज़ देखने को मिली। तो जैसे ये न्यूज़ हमें नजर आई, जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी के स्टॉक्स है वो हमें ड्रॉप होते हुए देखने को मिले। तो वारी एनर्जीज को लेके दोस्तों मेरा यहाँ पर क्या व्यू है लॉन्ग टर्म पर्पस के हिसाब से। देखिए नॉर्मली अगर देखा जाए लॉन्ग टर्म चीज़ें मुझे बेटर लग रही है। शॉर्ट टर्म में यही होता है कि कुछ न्यूज़ वगैरह आती है, फिर उसके आधार पे स्टॉक्स गिरते भी है, फिर वैल्यू इन्वेस्टमेंट भी होते हुए नजर आती है। नॉर्मली यहाँ पे अमेरिका में अगर इनका इम्पोर्ट नहीं होता है, इनके प्रोडक्ट जो है वो एक्सपोर्ट नहीं होते हैं, तो मे बी इसके रेवेन्यू पे प्रॉफिट पे इम्पैक्ट हमें पड़ते हुए नज़र आ सकता है और फिर ये इंडिया के ऊपर हमें डिपेंड होते हुए देखने को मिलेगा। तो नॉर्मली हो सकता है अगर अमेरिका ये कंटिन्यू ये जो डिसीजन है इसके ऊपर स्टिक रहता है तो यहाँ पर वारी एनर्जीज के आने वाले टाइम में इम्पैक्ट हमें पड़ते हुए देखने को मिलेगा लॉन्ग टर्म व्यू के हिसाब से भी। बट ओवरऑल जिस हिसाब से रिन्यूएबल की ग्रोथ है इंडिया में और आसपास के जितने भी देश है उनमें, तो उस हिसाब से चीज़ें फिर भी इतनी बुरी हमें होते हुए देखने को नहीं मिलेगी। एंड नॉर्मली हाँ अमेरिका की वजह से इम्पैक्ट पड़ेगा रेवेन्यू पे, प्रॉफिट पे। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पे अगर देखा जाए तो इंडिया में अगर ये अपने प्रोडक्ट्स को ज़्यादा सेल करते हैं तो उस बेसिस पे लॉन्ग टर्म में थोड़ी चीज़ें बेहतर होगी, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पर डायरेक्टली डिसीजन लिया गया है रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर यूएसए की तरफ से, तो ये एक नॉर्मली सभी रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी के लिए नेगेटिव है। बट शॉर्ट टर्म पर्पज़ के हिसाब से इसका नेगेटिव हमें इम्पैक्ट पड़ते हुए देखने को मिल सकता है कुछ दिन और।
बट उसके बाद स्टॉक अगेन हमें कंसोलिडेशन करते हुए नजर आएंगे। एंड लॉन्ग टर्म में जो ग्रोथ, अगर अमेरिका का ये डिसीजन बिल्कुल स्ट्रिक्ट रहता है तो लॉन्ग टर्म में जो ग्रोथ है waaree energies के ऊपर, वो उसके ऊपर थोड़ा सा हमें इम्पैक्ट पड़ते हुए देखने को मिलेगा। तो उसके हिसाब से स्टॉक जो बहुत ज़्यादा बढ़ना था वो मे बी हमें थोड़ा हमें कम बढ़ते हुए देखने को मिले। स्टॉक का पी अभी के टाइम 90 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। क्वार्टर टू के रिजल्ट्स का काफ़ी ज़्यादा इंतजार रहेगा। रिजल्ट्स अगर अच्छे आते तो पी कम होगा एंड अगेन इसमें वैल्यू इन्वेस्टमेंट भी हमें होते हुए नजर आ सकती है। बाकी waaree energies अभी के टाइम टॉप, अ, फोर कंपनी में हमें देखने को मिल रही है। अभी की बात की जाए तो यहाँ पर जैसे अभी अदानी ग्रीन में गिरावट हुई है, क्यों हो रही है? क्योंकि ओवरऑल यहाँ पे, अ, ये हमें न्यूज़ देखने को मिली। के पी आई ग्रीन के रिजल्ट्स बहुत ही अच्छा है, बट फिर भी प्रेशर में क्यों हो रहा है? क्योंकि इस न्यूज़ की वजह से हो रहा है। अदानी एनर्जी सॉल्यूशन के यहाँ पर अगर देखा जाए तो नंबर्स अच्छे हैं, तो यहाँ पर अभी के टाइम सेलिंग कल, कल बहुत ज़्यादा सेलिंग क्यों हुई? एक तो एम एस सी इंडेक्स का इंपैक्ट पड़ा, दूसरा ये जो न्यूज़ थी इसकी वजह से इंपैक्ट पड़ा। तो अब यहाँ पे waaree energies में लोअर ले-, लोअर रेंज के जो लेवल्स है वो कहाँ तक हो सकते हैं? देखिए जैसे मैंने आपको पहले भी अपडेट दे रखा था, अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे हमने बनाए, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे ऐड किया। अब यहाँ पर ऐड किया है तो काफ़ी ज़्यादा लॉस भी हो रहा है, बट ओवरऑल यहाँ पे लो पे स्टॉक में सेलिंग कहाँ तक जा सकती है? मेरे हिसाब से दोस्तों ये 3150 का तो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, और अगर इससे नीचे निकलता है तो 3000 के लेवल से एक बेटर सपोर्ट हमें देखने को मिल सकते हैं। 3000 रुपीज़ के लेवल पे ये स्टॉक जाके नॉर्मली हमें थोड़ा सा रुकते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये फिबोनाची का भी सपोर्ट है। और मान लो मार्केट की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है तो मैक्सिमम सेलिंग हमें यहाँ पे 2800 रुपये के लेवल्स तक होते हुए देखने को मिल सकती है। सो गाइस, अगर मार्केट में मान लो ज़्यादा ही गिरावट हमें देखने को मिलती है तो ये स्टॉक नॉर्मली हमें 2800 रुपये के लेवल्स पर जाते हुए नजर आ सकता है, बट इससे पहले 3000 रुपये का एक इंपॉर्टेंट बड़ा सपोर्ट हमें स्टॉक के लिए देखने को मिलेगा। बाकी गाइज अभी के टाइम एफ आई वालों की कंटिन्यू सेलिंग हो रही है, तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म पीरियड के हिसाब से अगर आप सारा पैसा एक साथ लगा रहे हो तो ये काफ़ी ज़्यादा बेवकूफ़ी हो सकती है। नॉर्मली 50% कैपिटल अपने हाथ में रखिए एंड 50% मार्केट में अगर लगा हुआ भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आपके पास एवरेज का फंड होगा। बट अगर आपका सारा पैसा मार्केट में लगा हुआ है तो सबसे पहले 50% कैपिटल आपके हाथ में होना चाहिए। ये मैं नॉर्मली जब निफ्टी 26,000 के लेवल्स पे था तब भी मैं आपको अपडेट दे रहा था। शॉर्ट टर्म में न्यूज बेस्ड स्टॉक में सेलिंग बन सकती है, बट लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से चीज़ें बेटर होते हुए हमें नज़र आ सकती है। Thank you. बाकी दोस्तों मेरी तरफ से कोई बाई एंड सेल रिकमेंडेशन नहीं है। बाई एंड सेल करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी जरूर कंसल्ट कीजिएगा।